निंदिया वाही के घर जायो सबी लोग आएगे जिन घर राम भजन ना हो निंदिया वाही के घर जायो निन घर राम भजन ना हो राम भजन ना हो निंदिया राम भजन ना हो गई अब देख लो सब सो रहे की जाग रहे हैं कितनी लोग सो रहे हाथ भाएंगे माता जी सो रही है बोली सच्छे दर्वार की सभी लोग हाथ ठाएंगे बिल्कु सिदे और भाईया कुरसी वालो कुछ करके खालो कम से कम हाथ तो उठालो और साथ में कहेंगे क्याँ निन्दियाँ बाधी के घर जाओ दिन और रात को मिलागर के 24 घंटे होते हैं और पहर कितने होते हैं? आठ पहर आठ पहर में आप लोग करते क्याएक एक सब्द को सुनेगा चार पहर धंधा मा बीते चार पहर गाईों सो चार पहर धंधा मा बीते चार पहर धंधा मा बीते चार पहर गाईों सो और एक पहर धंधा मा बीते चार पहर गाई दो और एक पहर भरी भजन न कीन हो तो मुकती कई सन होई निदियावाली जबड़ों जिन ज़र राद दर लना होई झार पहर गाईों और रात में दुनिया के जितने लोग हैं सब सोते हैं सब सोते हैं लेकिन तीन आदमी ऐसे हैं जो रात में जागते हैं वो कौन-कौन हैं या तब जागे राजा रानी या तब जागे चोड़ों या तब जागे राजा रानी या तब जागे चोड़ों रात में या तो राजा रानी को नीद नहीं आती अगर सो गए नजर हटी तरगटना हटी चोड़ी हो जागे और या तो चोड़ों या तब जागे राजा रानी या तब जागे चोड़ों या तब जागे राजा राज़ों या तब जागे तो लेकिन तीसरा दमी कौन है या तब जागे साधु महत्मा या तब जागे साधु महत्मा जिनकी लगी राम से दोर निदिया माहिं के भर जागे जागे साधु महत्मा या तब जागे हाव या तब जागे साधु स्वेर्गों या तुर्वन जागे साधू बोलिये सच्चे दर्बार की जये हो